दोस्तों, आज का वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं five best laptops for different category. मतलब अगर आप एक स्टूडेंट हो, Office use के लिए चाहते हो, या फिर एक प्रोग्रामर हो, या फिर Gaming के लिए आप laptop सर्च कर रहे हो, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको डिफरेंट कैटेगरीज के laptop बताऊंगा, उनमें क्या बेनिफिट आपके रहेंगे और किस पर्पस के लिए वो आपके लिए बेस्ट रहेगा। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, और हाँ, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले laptop की, जो कि है डेल न्यू 15। अगर इस laptop की बात करें तो वो लोग जो कि स्टूडेंट है या फिर Office use के लिए laptop सर्च कर रहे हैं तो उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है। ऐसा क्यों मैं आपको बताता हूँ, अगर आप फोटोशॉप, इलस्ट्रेटर या फिर मैं बात करूँ वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट ऐसे सॉफ्टवेयर वगैरह यूज करना चाह रहे हो, वो भी बिल्कुल अच्छी एक्यूरेसी के साथ, तो ये बेस्ट है। अगर इस laptop की बात करें तो ये 11 जनरेशन laptop है i3 processor के साथ। साथ ही यहाँ पे आपको टू फिफ्टी सिक्स जी बी की एस एस डी मिलती है। अब मैं आपको एक चीज बता दूं, अगर आप अभी laptop ले रहे हो, कभी भी ले रहे हो, तो एक चीज ध्यान रखना, अगर आपको कभी भी कंपेयर करना हो एच डी डी यानी hard disk versus S S D, तो हमेशा एस एस डी को चुनो। अभी काफी लोग हैं जिन्होंने laptop लिया है, चालीस हजार पचास हजार के laptop ले लिए हैं, लेकिन सिर्फ एक ही प्रॉब्लम उनमें सबसे ज्यादा आ रही है। इवन एच पी जैसे ब्रांड की बात कर रहा हूं मैं, कि उसमें सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है एच डी डी की। हार्ड डिस्क ड्राइव में जो आप कंपाइलेशन की बात करें या एग्जीक्यूशन की बात करें, वो बहुत ही स्लो है, और इसीलिए सबसे ज्यादा रिकमेंडेशन होता है जब उसमें प्रॉब्लम भी आती है कि आप एसएसडी डलवा लो, आपका laptop बहुत अच्छा चलेगा। तो ये हमेशा ध्यान रखो पहले से ही कि आप अगर laptop ले रहे हो तो उसमें एसएसडी का प्रेफरेंस देखो laptop में स्पेशली, ये ध्यान रखें आप। इसके साथ ही आपको यहाँ पे आठ जीबी रैम मिल जाती है, जो कि आपके ऐप्स वगैरह की प्रोसेसिंग के लिए बेस्ट ऑप्शन है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको window 10 plus M S office का सपोर्ट मिल जाता है यहाँ पे। साथ ही अगर इसके डिस्प्ले की हम बात करें तो फुल एच डी डिस्प्ले आपको मिलती है 15.6 इंचेस की category में। इसके साथ ही यहाँ पे आपको इनबिल्ट ग्राफिक्स मिलते हैं, जो कि इंटेल का इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स होता है। सो आई होप कि इतनी चीजें आपको क्लियर होंगी। इसके साथ ही जो इसका लुक है वो भी काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है। साथ ही मैं आपको बता दूं कि आपको एक साल की वारंटी देता है और सेवन डेज का रिप्लेसमेंट। ऑन अमेजॉन से अगर आप इसे मंगाते हो तो सेवन डेज का रिप्लेसमेंट भी है। मतलब अगर आपने laptop मंगाया, आपको कोई भी इशू लगा तो आप इसे नॉर्मली रिप्लेस कर सकते हो। तो ये काफी अच्छा प्लस पॉइंट लगता है मुझे अमेजॉन वगैरह की तरफ से। अब यहाँ पे बात करते हैं दूसरे laptops की, वो सभी लोग के लिए जो लोग एडिटिंग करना चाह रहे हैं, प्रोग्रामर है या फिर मैं बात करूं कंपाइलेशन, एग्जीक्यूशन, ये सारी चीजें करना चाह रहे हैं, उनके लिए Best Laptop है। और मैं आपको बता दूं कि ऑन अमेजॉन इसने 4.3 स्टार प्लस की रेटिंग ग्रैब की हुई है, जिसमें इसने 2 से 3 हजार सेल जनरेट की है और इतनी ज्यादा अच्छी रेटिंग ग्रैब की है। हम इस laptop की बात करें तो ये है एच पी फिफ्टीन S. और अगर इस laptop की कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। सबसे पहले यहाँ पे हम बात करते हैं इसके प्रोसेसर की, तो इसमें AMD Ryzen 3 का प्रोसेसर लगा हुआ है। अब जो लोग इंटेल वर्सेस राइजन के कॉन्सेप्ट को जानते हैं उन सबको पता है कि राइजन इंटेल के मुकाबले आज के टाइम में काफ़ी आगे चल रहा है, क्योंकि जितने भी पर्सन लोग हैं जो Gaming करना चाह रहे हैं, ग्राफिक्स वगैरह यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे जो राइजन का प्रोसेसर है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देता है। तो यहाँ पे आपको राइजन 3 का प्रोसेसर मिल जाता है, साथ ही यहाँ पे आपको AMD Radeon graphics मिल जाते हैं इसमें इनबिल्ट, जैसे इंटेल का इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स होता है वैसे AMD का भी होता है। इसके साथ ही आपको यहाँ पे आठ जीबी की रैम और 512 SSD memory support मिल जाता है, यानी कि आप हार्ड डिस्क जिसे बोलते हो ना, जैसे कितनी स्टोरेज है, तो यहाँ पे आपको 512 जीबी की स्टोरेज मिल जाती है, वो भी एसएसडी में, जो कि बेस्ट ऑप्शन है। इसके साथ ही आपको यहाँ पे डुअल स्पीकर का सपोर्ट मिल जाता है और साथ ही जो इसका सिल्वर कोटेड यहाँ पे जो डिजाइन दिया हुआ है वो भी काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है। ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे होंगे और आपको ये काफी पसंद आ रहा होगा। इसके साथ ही इसमें आपको और भी काफी सारी चीजें मिल जाती हैं, जैसे कि एक साल की वारंटी, सेवन डेज का रिप्लेसमेंट, जो कि बहुत ही कॉमन हो गया है। सो यहाँ पे ये चीजें आपको मिल जाती है। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि जो इसकी स्क्रीन है वो एंटी ग्लेयर है। Anti glare in the sense आपको पता है कि जिन लोग की आंखें ठीक भी होती है वो लोग चश्मा लगाते हैं नॉर्मल एंटी ग्लेयर में, इसलिए ताकि जो एलसीडी या एलईडी से जो रेज निकल रही है वो हमारी आंखों को नुकसान ना पहुंचाए। तो यहाँ पे आपको इस स्क्रीन में एंटी ग्लेयर का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि आपकी आंखों के लिए काफी ज्यादा अच्छा है। तो अगर आप इस प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हो या जितने भी laptop में दिखा रहा हूँ किसी में भी इंटरेस्टेड हो, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में सबका लिंक दिया हुआ है, आप सिंपली वहां जाके खुद पर्सनली से एक बार रिव्यू और विजिट कर सकते हो। अब यहाँ पे बात करते हैं तीसरे laptop की, जो कि सेम category से ही बिलोंग करता है। मतलब अगर आपको एडिटिंग करनी है, फोटोशॉप, फिल्मोरा, ये सारी चीजें वगैरह यूज करनी है, मतलब जो अभी मैंने प्रीवियस आपको दिखाया उसी के जैसा है, बस ब्रांड का फर्क है। कुछ लोग को लेनोवो ब्रांड ज्यादा पसंद है, कुछ लोग को एचपी ज्यादा पसंद है, तो ये दोनों अलग-अलग ब्रांड है। अदरवाइज अगर हम क्वालिटी बेसिस पे बात करें तो लगभग सेम है, थोड़ा बहुत फर्क है बट लगभग सेम है। अब यहाँ पे अगर इसका कंपेरिजन हम करें तो सेम आपको यहाँ पे भी 15.6 इंचेस की फुल एच डी डिस्प्ले मिल जाती है, एंटी ग्लेयर जो मैंने अभी उसमें बात की थी आंखों के लिए बेटर रहेगी, वो आपको यहाँ पे भी मिल जाता है। इसके साथ ही में जो इसका भी सिल्वर, मतलब थोड़ा डार्क में ले लो बट इसका भी सेम ही है अगर हम कलर कॉम्बिनेशन की बात करें। इसके साथ आपको यहाँ पे भी आठ जीबी की रैम और पाँच सौ बारह जीबी का एस एस डी सपोर्ट यहाँ पे आपको मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे आपके पास एक और प्लस पॉइंट रहता है जो कि है दो साल की वारंटी। अगर हम इसका कंपैरिजन करें तो उसमें आपको एक साल की वारंटी मिलती है और यहाँ पे आपको मिल जाती है दो साल की वारंटी। तो ये थोड़ा ज्यादा प्लस पॉइंट है अगर हम उसके बिहाफ पे बात करें तो। इसके साथ ही मुझे इसमें एक चीज और अच्छी लगी जो कि है इसका बैटरी बैकअप। मतलब एक बार अगर आप इसे फुल चार्ज कर लेते हो तो ये आपको छह घंटे का बैटरी बैकअप देता है। तो ये कुछ चीजें हैं जो मुझे उसके कंपेरिजन में थोड़ी ज्यादा प्लस पॉइंट लगती है। बट अगर हम बात करें तो लगभग सेम category से ही बिलोंग करते हैं, प्राइस में भी थोड़ा डिफरेंस है, तो वो चीजें आप खुद इसमें देख लो कि आपको कौन सा ज्यादा बेटर लग रहा है।
सो आई होप कि दोस्तों ये भी जो प्रोडक्ट है वो आपको पसंद आया होगा। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट एंड लास्ट laptop की, जो कि है Gaming laptop. अगर इस laptop की हम बात करें तो प्रॉपर Gaming laptop है, बहुत ही अच्छे रिव्यूज और बहुत अच्छी रेटिंग के साथ ऑन अमेज़न अवेलेबल है। So I am damn sure कि ये जो प्रोडक्ट है वो आपको जरूर पसंद आने वाला है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें सबसे पहले इसके ब्रांड की, तो ये है आसूस ब्रांड की तरफ से, और यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये है रॉग स्ट्रिक्स जी वन सेवन। तो ये चीजें आपके नॉलेज के लिए थोड़ा सा हम क्लियर कर देते हैं। अब बात करते हैं इसकी क्वालिटीज पे। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसमें आपको राइजन 7 का प्रोसेसर मिल जाता है। तो अभी हमने थोड़ी देर पहले laptop की बात की थी जिस, जिसमें राइजन 3 था और उसी की क्वालिटी मैंने आपको बताई थी। तो आप एनालाइज करो कि राइजन 3 के बाद राइजन 5 और उससे ऊपर होता है राइजन 7, तो इसमें आपको राइजन 7 का प्रोसेसर मिल जाता है। इसके साथ ही हम इसके डिस्प्ले की बात करें तो अभी तक जितने भी laptop की बात मैंने की वो थी 15.6 इंचेस के डिस्प्ले। यहाँ पे आपको मिल जाती है 17.3 इंचेस की फुल एच डी डिस्प्ले। इसके साथ ही अगर हम मेमोरी की बात करें तो यहाँ पे आपको डी डी आर फोर में आठ जी बी की मेमोरी यानी कि रैम सपोर्ट आपको मिल जाता है। इसके साथ ही स्टोरेज की बात करें तो पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी आपको मिल जाती है। और अगर हम ग्राफिक्स की बात करें तो एनवीडिया की जो ग्राफिक्स काफी फेमस है वो इसमें इनबिल्ट है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाती है। साथ ही अगर हम कीबोर्ड की भी बात करें तो ये एक आर जी बी कीबोर्ड है जिसमें आप पता है ना लाइट वगैरह जलती है, Gaming में काफी अच्छा कूल एक्सपीरियंस देती है, तो वो चीजें भी आपको यहाँ पे मिल जाती है। सो कुल मिला के गाइस बात करें तो one of the best laptop है और इसमें अभी ऑफर भी चल रहा है, तो ये आपको 22% ऑफ के साथ अभी ऑन अमेज़न मिल रहा है। साथ ही यहाँ पे भी आपको 1 ईयर की वारंटी और 7 डेज का रिप्लेसमेंट मिल जाता है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाती है। सो आई होप कि दोस्तों ये जो वीडियो है वो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर देना। Thank you.